रिसाइकल में, कबाड़ी लोग ले जाते हैं, क्या होता है उसका? कुछ नया तो बनता है ना रिसाइकल होके, तभी तो प्लास्टिक बिकता है। तो उसको क्या करते हैं, पिघला के एकदम जैसे आटा मथते हैं ना एकदम गीला, वैसे कर लेते हैं, फिर उससे कुछ नया बनाते हैं। तो वैसे इसमें है कुछ। देखो चलो मैं शुरू करवाता हूँ, सुनो। एक चीज़ मैं यहाँ पे ये क्लियर करना चाहता हूँ कि जो सिक्का है उसका आयतन निकालेंगे, वो बेलन यानी सिलेंडर का एक पार्ट होता है। आ, इसको आप वर्ग स्क्वायर या वृत्त नहीं मानना, सर्कल वगैरह, ठीक है। कैसे देखो, जैसे अगर मैं एक सिक्का दिखाऊं तो आप कहोगे तो सर्कल जैसे है ना, ये वृत्त जैसे है, ऐसा नहीं है, ये बेलन का एक भाग है। कैसे देखो, अगर हम ढेर सारे सिक्के एक दूसरे के ऊपर रख लें तो मुझे ये बताओ क्या ये वृत्त जैसे हो रहा है? हाँ, ये क्या वृत्त जैसे हो रहा है? रुको एक मिनट मैं बताता हूँ। ये बेलन का आकार हो रहा है कि नहीं? देखो, अगर मैं ढेर सारे सिक्के एक पे रख लेता हूँ ऐसे, ये एक बेलन का आकार हो रहा है ना, ये सर्कल के नुमा तो नहीं हो रहा है ना, वृत्त हो रहा है ना। ये ढेर सारे सिक्के एक पे रख लो, ऐसे बनेगा। ये सीधा नहीं बन रहा क्योंकि सिक्के छोटे बड़े हैं, इसमें कई प्रकार के सिक्के हैं और कोई गिन सकता है क्या कितने रुपए हैं बताओ। ये बेलन के आकार का है, इसका हम आयतन निकालेंगे, जैसे बेलन का निकालते हैं सिलेंडर का, याद रखना। इसमें हम लोग को क्या करना है, इसको वृत्त मान के नहीं चलना, नहीं तो आप कहो कि सर्कल वाला लग जाएगा सूत्र इसमें वृत्त वाला, ऐसा नहीं होगा। देखो क्या करना है, ये सिक्का है जिसका व्यास 1.75 सेंटीमीटर है और 2 mm मोटा है, इसको पिघला करके ढेर सारे सिक्के हैं, ये बनाना है। ये कितने सिक्के लगेंगे लिख लो, माना यक्स सिक्कों को पिघलाना पड़ेगा। देखिए एक चीज समझिए, अगर यक्स सिक्कों को पिघला करके हम एक क्यूबाइड बनाएंगे या क्यूब बनाएंगे, कुछ भी जो भी बनाएंगे, तो जो वॉल्यूम इन सिक्कों का होगा आयतन वही उसका भी होगा। सीधी सी बात यह है, अगर हम कहें कि एक किलो आटा लेकर के आप उसे गूंज करके रोटी बनाओ तो लगभग में उतना ही आएगा वजन वगैरह ना, थोड़ा बहुत अंतर हो सकता है क्योंकि वहां पर पकेगी। ऐसे मोटा मोटा समझ लो, जैसे मान लो हमारे पास प्लास्टिक की मग्गा है, ऐसे प्लास्टिक की बोतल है, डिब्बी है, कुछ भी है, उनको गला लिया जाए मशीन में, पिघला लिया जाए अच्छे से और उनसे बाल्टी बना दिया जाए। तो अगर हम एक एक लीटर का दस मग पिघलाएंगे, यानी दस लीटर का, तो जो बाल्टी बनेगी वो भी लगभग दस लीटर वाली बाल्टी बनेगी। लेकिन ध्यान रहे कि उस बाल्टी की मोटाई मग के मोटाई के बराबर ही होनी चाहिए। तो ऐसा होता है, ठीक है। आगे लिखो, क्या लिखोगे, volume of X coin equal volume of new cuboid, यानी जो यक्स सिक्कों का आयतन होगा वही नए बने सिक्कों वो क्यूबाइड का भी आयतन होगा, क्योंकि उनको पिघला के बनाया जा रहा है। तो लिखो, समझ में आ रहा है ना, पक्का आएगा। देखिए साथियों, अगर हम आपसे बोलें कि पांच आयतन दिए हैं, सॉरी पांच वर्ग दिए हैं, उनका क्षेत्रफल निकालो, तो कैसे निकालोगे? पहले आपको एक वर्ग का क्षेत्रफल पता होना चाहिए ना, तब आप पांचों का निकाल लोगे। वैसे भैया इसमें क्या है, यक्स सिक्कों का आयतन आपको निकालना है, तो क्या करोगे, लिखो यक्स इंटू एक सिक्के का आयतन, अगर एक का पता होगा तो आप यक्स का निकाल सकते हो। तो यहाँ पे लिख सकते हो आप यक्स इंटू एक सिक्के का आयतन, एक सिक्के का आयतन, ठीक है। ये आप लगा दोगे, इधर घनाभ का आयतन जो है वैसे का वैसे ही रहेगा, आ, सिंपल है एकदम। तो सिक्का चूंकि बेलन के आकार का है, इसका सूत्र बेलन वाला ही होगा, pi r square h into घनाभ, घनाभ वाले में तो सीधा एल बी एच होगा, वही जो आप जानते हो। इसमें सारे मान रख दीजिए। यक्स सिक्का पिघलाना पड़ेगा, मतलब हमें यहाँ से यक्स का मान निकालना है क्या? हाँ, तो ये हो जाएगा यक्स इंटू पाई का मान रखो भैया बाईस बटा सात, आर मतलब रेडियस, रेडियस देखो इसका कितना होगा, यहाँ पे देखो कितना है जीरो पॉइंट सात पाँच, किसका है ये, सिक्कों में है ना, हाँ व्यास है वो। तो व्यास से हम क्या करेंगे, पहले रेडियस फाइंड करेंगे, समझो यहाँ से भैया हो व्यास दिया जीरो पॉइंट सात पाँच ना, तो इसका आधा हो जाएगा रेडियस, ये हो जाएगा ना। इसे हम ग्यारह बटा दो सौ लिख सकते हैं, जीरो पॉइंट आठ सात पाँच लगभग आएगा। क्यों, करके देखो, जीरो पॉइंट आठ सात पाँच ये सेंटीमीटर लगभग आएगा, यानी हम इसे यहाँ ला के लिख सकते हैं जीरो पॉइंट आठ सात पाँच स्क्वायर है, तो ये दो बार गुणा हो जाएगा इंटू हाइट, हाइट किसकी, सिक्के की ना, सिक्के की ऊंचाई कह रहा था कि दो एम एम है, दिया था ना उसमें, हाँ दो एम एम को आप मीटर में बदलोगे तो कितना हो जाएगा बबुआ बोलो भाई, मीटर में नहीं बदलोगे, एम एम दिया है सेंटीमीटर में बदलोगे, चूंकि ये सभी सेंटीमीटर में है तो जीरो पॉइंट टू हो जाएगा इक्वल। अब आ जाओ आयतन में, एल बी एच, देखो इसमें सारी बीमाएं आपको दी गई थी, एल दिया है five point five, question screen से रिमूव कर दीजिए ढक रहा है तो, into ten into three point five screen पे आपको दिख रहा है। एनी डाउट किसी को? नहीं? चलो इनको अब हम लोग क्या करेंगे, हल करेंगे फुर्सत में। आओ x into twenty two upon seven, देखो यहाँ पर तीन अंक पर दशमलव है भैया बाबू, तो इनको हम इतना लिख सकता हूँ, इतना लिख सकता हूँ, मतलब दशमलव हटा करके हम इनको एक हज़ार से भाग कर सकते हैं, इनको दस कर सकते हैं, हम्म नो डाउट। इधर साइड में इनको हम फिफ्टी फाइव अपान टेन लिख सकते हैं, इनको टेन, इनको थर्टी फाइव अपान टेन, इतना लिख सकते हैं। अब इन्हें हम हल करेंगे स्टेप बाय स्टेप, बहुत ही आसान और सिंपल वाला तरीका लगाएंगे, बस बने रहो हमारे साथ। क्वेश्चन हटाओ, चलो अब देखो भैया, भैया एंड बाबू समझो, हम एक काम कर सकते हैं, वो क्या है, इनको काटेंगे अभी, डिवाइड करेंगे, चलो करो सेम नंबर से, अब इन सबको हल कर लीजिए आप, देखिए बहुत ही प्यारे प्यारे क्वेश्चन हैं, ये सब ट्वेंटी फाइव से डिवाइड हो जाएंगे। पच्चीस चौका सौ, चालीस आ गया, पच्चीस से इसको काटोगे तो पैंतीस आएगा, क्योंकि पच्चीस तिया पचहत्तर और पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, भाग दे के देख लो। हम्म, पच्चीस से इसको काट दोगे बाबू, ये भी वैसे हो जाएगा, पच्चीस से हो गया, ठीक है, दो एक कम दो, दो पंचे दस। अब देखो भैया, पाँच से इसको काट दो, पाँच एक कम पाँच, पाँच सते पैंतीस, आ, फिर काहे को एक है, बारह एक बार और काट दो, हाँ काट दो, फिर पाँच अठे चालीस, पाँच सते पैंतीस, लगे हाथ जो जो कट जाए काट दो, इनको दो से काट दो बीस आ जाएगा, इनको दो से काट दो ग्यारह आ जाएगा। ऊपर देखो ग्यारह सात सात और एक, यानी x into eleven into seven into seven into one, नीचे आपका बच रहा है सात, ये आठ, ये बीस, सात गुणे आठ गुणा बीस। उधरों साइड में ऐसे कुछ हो जाएंगे, कट पिट जाएंगे जो काट दो, ये दस से दस कट जाएगा, इनको काटो दो से, पाँच से काट दो, पाँच से पैंतीस, पाँच दूना दस, ठीक है, ये हो जाएगा आपका पचपन गुणा सात बटे दो। यहाँ से हमें सिर्फ यक्स का मान निकालना याद रखना, ठीक है। तो बेटा इनको हल कर लोगे ना बाबू आप सभी के नहीं बोलो मुझे, पक्का हल कर लोगे ना? एक बार इतना लिख लो, फिर मैं मिटा के ऊपर साइड में इसको करवा देता हूँ। जल्दी लिख लो, स्क्रीनशॉट ले लो, मैं यहाँ से ऊपर बढ़ रहा हूँ, जल्दी करो। इतना हो गया, इसमें कोई डाउट नहीं किसी को। चलो ऊपर कर लेता हूँ। ध्यान दो बाबू, इन्हें यहाँ पे यहाँ समझो, इनका तिरछा गुणा इसमें करोगे, इधर का इधर, ये आपको आता है, तो दो का गुणा इन सबके साथ में हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लिख सकता हूँ यक्स इंटू ये इलेवन इंटू सेवन, समझते चलना, इंटू सेवन, समझो भैया समझो, और इसमें गुणा हो जाएगा दो का। इधर साइड में इनका भी क्या होगा, इसमें तिरछा गुणा हो जाएगा, ऐसे कुछ होगा कि नहीं बोलो? क्यों भाई? नहीं यार ऐसे होगा क्या? ये इसके साथ में गुणा में तो है ठीक है, लेकिन हम एक काम और भी कर सकते हैं इसमें। देखिए इसको भी आप कर सकते हो, लेकिन ये एक तरीका बड़ा हो जाएगा थोड़ा सा कैलकुलेशन, ठीक है बच्चों। तो आप एक काम करो, इसको मत करो, देखो ये कैलकुलेशन थोड़ा बड़ा हो जाएगा, हेल, हेल्थी हो जाएगा, हष्ट पुष्ट हो जाएगा, ऐसा मत करो। देखो मैं आसान बताता हूँ कैसे। इनको यक्स को यहाँ पे साइड में था ना, इसको हम बगल बाहर ही कर सकते हैं यक्स को, कोई दिक्कत नहीं है। ये गुणा में है तो ये गुणा में ही रहेगा, यक्स को हम इसे बाहर कर सकते हैं, ठीक है, अंदर का रास्ता नहीं इसको दिखाना है। अब ये पूरा का पूरा फ्रैक्शन हम उधर ले जाएं और इसको पलट जाएगा, बोलो हाँ ना, इधर गुणा में उधर जाएगा भाग में हो जाएगा। तो मैं लिख सकता हूँ यक्स बराबर उधर के सारे जितने भी ये है जैसे वैसे लिख दीजिए, इनको पूरा का पूरा उधर ले जाइए, पलट दीजिए। जो ऊपर का था वो नीचे, जो नीचे का था वो ऊपर, तो सेवन एट और ट्वेंटी ये ऊपर और ये आपका नीचे, ये दोनों सब पूरा नीचे चला जाएगा। इलेवन सेवन सेवन और ये वन, ठीक है, बात पक्की। अब एक काम कर सकते हो तुम, सेवन से सेवन काट दो, ग्यारह से इसको काट दो पचपन, कोई डाउट नहीं, कोई दिक्कत नहीं। ये सेवन से ये सेवन काट दो, इधर सब फाइनल क्लियर हो गया। दो से इसको काट दो तो दस आ जाएगा। ये आठ का गुणा कर लो पाँच में, हाँ याद रहे पूरा पूरा कैंसिल हुआ है। आठ पंचे चालीस, चालीस का दस में गुणा करोगे बाबू तो आएगा चार सौ। और चार सौ क्या था ये आंसर? हाँ चार सौ सिक्के। क्या? चार सौ सिक्के, समझ गए ना? यानी हमें चांदी के चार सौ सिक्के पिघलाना पड़ेगा। कितने? चार सौ सिक्के। कोई डाउट नहीं ना? लिख लो फटाफट, लिख लो, किसी को कोई डाउट है तो बताओ, जल्दी करो, लिख लो, उतार लो फटाफट। हो गया, डन। तो मिलते हैं फिर अगली क्लास में। बहुत बहुत थैंक यू आप सभी को। क्लास को शेयर जरूर करें ज़्यादा से ज़्यादा। हाँ, जो बच्चे जुड़े उनका नाम ले लूँ एक बार, रुक जाओ। देखिए मनोहर यादव जी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, मनोज यादव जुड़े हुए हैं, डेंजर गेमिंग जुड़े हैं, आदेश यादव जुड़े हैं, मोनिका सिंह जुड़ी हुई हैं, सोनाली गुप्ता, प्रांजल और गोलू कुमार, और कौन है, रविशंकर जी का कमेंट आ रहा है, नाव्या गुप्ता जी आपका भी कमेंट आ रहा है। तो बहुत से बच्चे जुड़े हैं, आप टेंशन मत लीजिए, मैं सबका कमेंट देखता हूँ। मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में। Thank you.